Hello everyone, welcome to online e learning platform of agriculture and GK. दोस्तों, मैं अभिनय दीक्षित आप सभी का agriculture GK e learning platform में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस क्लास के माध्यम से मैं आप सभी से एफसीआई मैनेजर और FCI assistant grade three technical exam के लिए जो आपका entomology वाला पार्ट है उसके कुछ most important multiple choice question discuss करूंगा। ये हमारा मॉक टेस्ट टू है। इसके पहले मॉक टेस्ट फर्स्ट मैं डिस्कस कर चुका हूँ और हमने एफसीआई का जो सिलेबस है entomology का वो complete topic wise videos upload करी हैं, तो आप उन क्लासेस को देख सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्लास को। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप FCI assistant grade three technical exam के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से इसका कंप्लीट कोर्स इनरोल कर सकते हैं। हमारे कोर्स में आपको प्रोवाइड किया जाएगा सिलेबस के अकॉर्डिंग फेज वन फेज टू के लिए कंप्लीट नोट्स, जो कि आपका ई बुक्स के फॉर्मेट में होगा। आपको वन क्वेश्चन बैंक दी जाएगी, फुल लेंथ मॉक टेस्ट आपको दिए जाएंगे फेज वन फेज टू के लिए। यूट्यूब क्लासेस क्लास नोट्स भी आपको इसमें दिए जाएंगे टेक्निकल पेपर के लिए, और आपको क्वालिटी कंटेंट दिया जाएगा exam pattern सिलेबस के अकॉर्डिंग। इस कोर्स का प्राइस पड़ेगा केवल आपका फोर्टीन नाइन नाइन रुपीज़ और इस कंप्लीट कोर्स को इनरोल करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और agriculture GK ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसने एफसीआई में मैक्सिमम सिलेक्शन दिए हैं पूरे इंडिया में, तो आप भी क्वालिटी कंटेंट के लिए, अफोर्डेबल प्राइस की कोचिंग के लिए हमारे प्लेटफॉर्म से इसका कंप्लीट कोर्स इनरोल कर सकते हैं। यहाँ पर हमने कुछ पिक्स ऐड कर रखी हैं, ये हमारे जो प्रीवियस सिलेक्शन है उनकी पिक्स हैं। इनकी सक्सेस स्टोरीज की वीडियोस आप जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से देख सकते हैं, वहां पर आपको मिल जाएगी प्लेलिस्ट, वहां से आप जो है ये वीडियोस देख सकते हो। लास्ट टाइम जो वैकेंसीज आई थी एफसीआई एजीएम की, उसमें हमारे इंस्टीट्यूट से मैक्सिमम सिलेक्शन हुए थे पूरे इंडिया में। तो आप भी क्वालिटी कंटेंट के लिए हमारे प्लेटफॉर्म से इसके कोर्स को बाई कर सकते हो। काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस पे आपको इसका कंप्लीट कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक को अपने। क्वेश्चन नंबर एक है आपका, diamond back moth is a specific insect of. जो आपका डायमंड बैक मॉथ होता है ये किसका विशिष्ट कीट है, ये पूछा गया है इस क्वेश्चन में। आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो इसका जो राइट उत्तर है वो आपका हो जाएगा कैबेज। ये आपका जो है कैबेज क्रॉप का मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है आपका ये पेस्ट होता है। अगर बात की जाए डायमंड बैक मॉथ के बारे में, तो ये आपका जो है इसका जो साइंटिफिक नेम होता है वो क्या होता है, प्लूटेला जाइलोस्टेला। इसका साइंटिफिक नेम होता है डायमंड बैक मॉथ का। और इसको कंट्रोल करने के लिए अगर आप नीम सीड पाउडर को यूज करते हो, नीम जो होती है आपकी उसका जो पाउडर होता है अगर आप उसको यूज करते हैं तो जो है इसका इफेक्टिव मैनेजमेंट किया जा सकता है आईपीएम प्रैक्टिसेस के अंतर्गत।
चलिए मैं आपको इसकी पिक दिखाता हूँ। ये देखिए डायमंड बैक मॉथ की फोटो है। ये देखिए कैबेज क्रॉप में जो है इसकी जो पत्तियां हैं उसको खा रहा है। ये देखिए एक आपका डायमंड बैक मॉथ कीड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? First pesticide used in India was, Bharat में इस्तेमाल किया जाने वाला पहला कीटनाशक था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसका उत्तर आपका हो जाएगा डीडीटी। अगर बात की जाए डीडीटी के फुल फॉर्म के बारे में तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? डाइक्लोरो डाई फिनाइल ट्राइक्लोरो एथेन। और अगर बात की जाए कि जो आपका डीडीटी होता है, डीडीटी इसको जो है सर्वप्रथम सिंथेसाइज किसने किया था, तो वो आपके थे ऑथमोर, ऑथमर जेडलर। ये एक साइंटिस्ट हैं, ये एक केमिस्ट थे ऑथमोर जेडलर। इन्होंने जो है 1874 में, 1884 में आपका जो है सिंथेसाइज किया था डीडीटी को। और जो आपकी डीडीटी होता है इसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं जिससे आप जो है कंट्रोल करते हो इंसेक्ट को, यानी कि आपका जो प्रॉपर्टीज़ होती है इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टीज़, इंसेक्टिसाइडल जो इसकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं उनको सर्वप्रथम जो आपके पॉल मूलर हैं उन्होंने डिस्कवर किया था। और ये आपका जो है 1938 में इसको डिस्कवर किया था, 1938 में। और इसको फर्स्ट टाइम कब यूज किया गया था कृषि में, agriculture में, एज अ पेस्टिसाइड 1941 में। तो ये सभी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आपको याद रखने हैं। अगर बात की जाए कुछ और फैक्ट्स के बारे में तो आपका जो डीडीटी है इसका जो है सर्वप्रथम प्रयोग जो आपका इंडिया इसमें कब किया गया था एज अ पेस्टिसाइड 1948 में। जो आपका डीडीटी है इसको जो है जो मलेरिया डिजीज़ है इसको कंट्रोल करने के लिए इंडिया में एक्स इंपोर्ट किया गया था बाहर से। और साथ साथ जो आपका बीएचसी है इसको लोकस्ट के कंट्रोल करने के लिए इंपोर्ट किया गया था। और जो आपका डीडीटी है और जो बेंजीन हेक्साक्लोराइड है बीएचसी, इसका जो मैन्युफैक्चरिंग है वो अपने इंडिया में 1952 में स्टार्ट हुई थी। तो ये सभी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Polyphagous insect pest is, polyphagous कीट है आपके ऑप्शन है locust, diamond back moth, mango hopper, next आपका है ग्रीन हॉपर। इसका उत्तर आपका होगा लोकस्ट। जो आपका लोकस्ट होता है ये आपका जो है पॉलीफैगस पेस्ट होता है। चलिए बात कर लेते हैं पॉलीफैगस और मोनोफैगस पेस्ट के बारे में। तो जो आपका मोनोफैगस पेस्ट होता है इसके एग्जाम्पल्स की बात कर लेते हैं। तो इसमें पहला आपका आता है diamond back moth, Plutella xylostella, ये जो है आपका मोनोफैगस पेस्ट है। दूसरा आपका है rice stem borer, Syrphophaga incertulas. Next आपका है फ्रूट बोरर, ल्यूसिनोइड्स अर्बोनेलिस। ये आपके मोनोफैगस पेस्ट हैं, इनका कोई भी अल्टरनेट होस्ट क्रॉप नहीं होती है, यानी कि आपका जो है ये बस एक ही क्रॉप में अटैक करते हैं और उसी में डैमेज काज करते हैं। फिर आपके आते हैं मोनोफैगस पेस्ट। ये क्या होते हैं दोस्तों, इनको कहते हैं पॉलीफैगस पेस्ट। ये क्या होते हैं, ये मोर देन वन क्रॉप में जो है आपके अटैक करते हैं। ये जो है किसी पार्टिकुलर क्रॉप के अलावा और भी क्रॉप्स में अटैक कर सकते हैं, मतलब मोर देन वन क्रॉप में अटैक करते हैं। अगर इनके एग्जाम्पल्स की बात की जाए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। लोकट्स आपका हो गया, टर्माइट्स हो गया, व्हाइट ग्रब हो गया आपका, बिहार हेरी कैटरपिलर आपका हो गया, रेड हेरी कैटरपिलर हो गया। ये सभी इसके एग्जाम्पल हैं पॉलीफैगस पेस्ट के। तो ये आपको याद रखना है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, use of pesticide in is highest in. जो आपका पेस्टिसाइड का उपयोग है ये किस क्रॉप में सर्वाधिक है अपने इंडिया में। यहाँ पर बात हो रही है इंडिया की, तो जो आपका इंडिया है अगर इसके दृष्टिकोण से देखा जाए तो आपका जो कॉटन क्रॉप होती है, कॉटन क्रॉप में आपका जो है पेस्ट का जो उपयोग है, जो आपका पेस्टिसाइड होता है, इसका उपयोग जो है सर्वाधिक होता है अपने इंडिया में। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इंडिया और वर्ल्ड के रेशियो को। तो अगर बात की जाए ग्लोबल की, ग्लोबली जो आपका पेस्टिसाइड होता है इसके यूज के बारे में, तो ग्लोबल लेवल पे आपका दोस्तों जो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल है इनमें जो है 26% यूज किया जाता है पेस्टिसाइड। सीरियल्स में 18%, मेज में 13%, सोयाबीन में 10%, राइस में 9%, कॉटन में ओनली 6% और अदर्स में 18% यूज किया जाता है आपका पेस्टिसाइड। ये आपका ग्लोबल लेवल पे है, यानी कि आपका अगर ये क्वेश्चन आया होता है ग्लोबल लेवल पे तो आप टिक करते फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, इसमें आपका हाईएस्ट है 26%। नेक्स्ट आपका आता है सीरियल्स, इसमें है आपका 18%। और अगर बात की जाए इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू से, इंडियन में जो है जो पेस्टिसाइड कंजप्शन है क्रॉप वाइज वो आपका हाईएस्ट है कॉटन क्रॉप में, 45% हाईएस्ट है, इसको आपको याद कर लेना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर नंबर दो पे आपका आता है राइस क्रॉप, इसमें आपका रहता है 22%। नेक्स्ट आपका आता है व्हीट का, इसमें रहता है 4%, पल्सेस में 4%, वेजिटेबल्स में 9%, प्लांटेशन क्रॉप में 7%, अदर्स में 9%। तो ये आपका रेशियो रहता है consumption of pesticide in crop.
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Insect which is a pest during adult stage and beneficial during larval stage. कीट जो वयस्क अवस्था, अवस्था में हानिकारक कीट है और लार्वल अवस्था में आपका जो है लाभदायक कीट है, तो उसका आपको नाम यहाँ पर बताना है जो है, तो उसका नाम क्या होगा दोस्तों? ब्लिस्टर बीटल। जो आपकी ये होती है, ये जब इसकी एडल्ट स्टेज होती है तो ये आपकी जो है हार्मफुल होती है, ये क्रॉप में डैमेज काज करती है। और जब आप ये आपका लार्वल स्टेज में होती है तब ये जो है बेनिफिशियल होती है, ये क्रॉप में बेनिफिट्स पहुंचाती है दूसरे कीटों को खा करके। ये देखिए इसकी फोटो है, आप देख सकते हो, ये आपका जो है ब्लिस्टर बीटल है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Maize streak virus is transmitted by. Makka streak virus किसके द्वारा प्रेषित होता है? तो इसमें आपके ऑप्शन दिए हुए हैं leaf hopper, mite, aphid and bug. इसका उत्तर क्या हो जाएगा आपका? Leaf hopper. जो आपका मेज स्ट्रीक वायरस है ये आपका जो है लीफ हॉपर से ट्रांसमिट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Johanson organ is present in. जो आपके जॉनसन ऑर्गन होते हैं ये किसमें पाए जाते हैं? ऑप्शन आपके हैं सेप में, दूसरा आपका है पेडिकल में, तीसरा आपका है फ्लैजेलम में, नेक्स्ट आपका है नोन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा पेडिकल। पेडिकल्स में आपके जो है जोहानसन ऑर्गन पाए जाते हैं। चलिए बात कर लेते हैं। ये देखिए जो आपकी मधुमक्खी है, इसमें देखिए जो इसका ये वाला पार्ट है, यहाँ पर देखिए जोहानसन ऑर्गन है मधुमक्खी में, और ये इसके कॉर्डोटोनल ऑर्गन है, और ये ये जो है इसके एक्सटर्नल सेंस ऑर्गन है। चलिए बात कर लेते हैं कुछ और फैक्ट्स के बारे में। जो आपका जोहानसन ऑर्गन होता है ये जो है सेंसरी सेल होती हैं कुछ इंपॉर्टेंट इंसेक्ट पेस्ट में, और ये आपका जो है थर्ड सेगमेंट होता है आपका जो है एंटीनी का, कुछ स्पेशल इंसेक्ट्स में, जो कि आपका पेडिकल में पाया जाता है। नेक्स्ट आपका होता है ये किस किस इंसेक्ट में पाया जाता है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये आपका जो है फ्रूट फ्लाइज में पाया जाता है, हॉक मॉथ में पाया जाता है आपका ये, और हनी बीस में पाया जाता है। जॉनसन ऑर्गन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, याद रखना है आपको ये पॉइंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Semi domesticated species of silk worm is. रेशम कीट की अर्ध पालतू प्रजाति है। इसमें आपके ऑप्शन है टेसर, दूसरा आपका ऑप्शन है इरी, तीसरा है मूंगा और चौथा आपका है मलबरी सिल्क वर्म। तो इसमें इसका उत्तर आपका हो जाएगा मूंगा सिल्क वर्म। जो ये आपका होता है ये जो है सेमी डोमेस्टिकेटेड स्पीसीज है सिल्क वर्म की। चलिए बात कर लेते हैं अब जो है सिल्क वर्म की स्पीसीजों के बारे में और उनके साइंटिफिक नेम के बारे में। पहला आपका आता है मलबेरी सिल्क वर्म, इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? बॉम्बेक्स मोराई। दूसरा आपका आता है टेसर सिल्क वर्म, इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? एथेरिया फैफिया। नेक्स्ट आपका आता है मूंगा सिल्क वॉर्म, इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? एथेरिया एसमेंसिस। नेक्स्ट आपका आता है इजी सिल्क वॉर्म, इसका होता है अटैकस रिशनी। तो ये आपके फोर टाइप के होते हैं सिल्क वॉर्म, मोस्ट इंपॉर्टेंट है इनके बॉटनिकल नेम, याद रखना है आपको। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Physical breakdown of food material is done by. खाद्य सामग्री का भौतिक विघटन किसके द्वारा किया जाता है? आपके ऑप्शन है gizzard, verticul verticulus, crab, none of these. तो इसमें इसका उत्तर आपका हो जाएगा गिजार्ड। गिजार्ड के द्वारा आपका जो है फिजिकल ब्रेकडाउन किया जाता है फूड मटेरियल का इंसेक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Worker caste of honey bee are. मधुमक्खी की श्रमिक जातियां कैसी होती हैं? Fertile female, sterile female, fertile male, sterile male. Important question है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसका उत्तर आपका हो जाएगा स्टेराइल फीमेल। ये आपकी जो है स्टेराइल फीमेल होती हैं, जो वर्कर हनी बी होती हैं, ये आपकी जो है बच्चे पैदा नहीं कर सकती हैं, ये होती है स्टेराइल। अगर बात की जाए हनी बी के बारे में तो आपका जो हनी बी होता है, इसका जो क्लासिफिकेशन है वो, वो जो है इसका जो किंगडम है वो आपका है एनिमेलिया, फाइलम इसका है आर्थ्रोपोडा, क्लास इंसेक्टा है, ऑर्डर इसका है हेमिनोप्टेरा, फैमिली इसकी है लेपिडोप्टेरा, जीनस एपिस, स्पीसीज मेलीफेरा। इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? एपिस मेलीफेरा हनी बी का। अगर बात की जाए हनी बी की जो क्लासिफिकेशन है उसके बारे में तो आपके तीन टाइप की होती है हनी बी। कॉलोनी में इसके तीन टाइप होते हैं। पहला आपका आता है वर्किंग बी, क्वीन और ड्रोन। वर्किंग बी जो आपकी होती है ये स्टेराइल फीमेल होती है, जो आपके क्वेश्चन में आया था। क्वीन जो आपकी होती है फर्टाइल फीमेल होती है और जो आपका ड्रोन होता है ये मेल होता है। ड्रोन ही आपका जो है क्वीन से मेटिंग करता है और तब जो है क्वीन आपके बच्चे पैदा करती है। नेक्स्ट आपका है दोस्तों, अगर आप FCI assistant grade 2 और ग्रेड 3 दोनों एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे इस कम्बो पैक को एनरोल कर सकते हैं। कम्बो पैक का फीस पड़ेगा आपको twenty three nine nine rupees और इसमें आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग फेज 1 फेज 2 का दोनों एग्जाम के लिए, AG2 के लिए और AG3 के लिए कंप्लीट नोट्स मिलेगा आपको, ई बुक्स मिलेंगी, आपको क्वेश्चन बैंक मिलेगी दोनों एग्जाम्स के लिए और आपको फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलेंगे, यूट्यूब क्लासेस क्लास नोट्स आपको दिए जाएंगे इसी पैकेज में टेक्निकल पेपर के लिए, आपको ओल्ड पेपर्स दिए जाएंगे और आपको इंटरव्यू गाइडेंस भी दिया जाएगा इस कोर्स में। अगर आपको ये कोर्स बाई करना है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो या व्हाट्सएप कर सकते हो, या आप डायरेक्टली वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से agriculture GK ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो और वहां से इस कोर्स को इनरोल कर सकते हो।
नेक्स्ट आपका आता है question, which is not produced by honey bee. मधुमक्खियां किसका उत्पादन नहीं करती हैं? आपके ऑप्शन है हनी, वैक्स, सेरुमेन, प्रोपोलिस। तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा प्रोपोलिस। इसका उत्पादन जो है आपका मधुमक्खियां नहीं करती हैं। अगर बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में तो इसका क्वेश्चन क्या है आपका, Muscardine disease is caused by. जो आपका मस्कार्डिन रोग होता है वो किसके कारण होता है ये पूछा गया है इसमें, तो वो आपका फंगस से होता है दोस्तों। फंगस से आपका जो है मस्कार्डिन डिजीज़ होता है और ये आपका जो है सिल्क वार्म का एक इंपॉर्टेंट डिजीज़ है, काफ़ी हार्मफुल होता है सिल्क वार्म के लिए। चलिए बात कर लेते हैं डिजीज़ के बारे में। जो आपका मस्कार्डिन डिजीज़ होता है ये आपका जो है दो टाइप का होता है। पहला आपका होता है व्हाइट मस्कार्डिन डिजीज़, दूसरा आपका होता है ग्रीन मस्कार्डिन डिजीज़। जो आपका व्हाइट वाला होता है ये आपका जो है बेबो बेबोरिया बैसियाना नामक एक पेस्ट होता है, उससे काज जो है उससे ये होता है। सॉरी, ये एक फंगस होता है, माफ़ करिएगा, ये एक फंगस होता है बाउवेरिया बैसियाना। ये आपका जो है व्हाइट मस्कार्डिन डिजीज़ काज करता है। और दूसरा आपका आता है ग्रीन मस्कार्डिन डिजीज़, इसको आपका जो है मेटाराइजियम एमिलोसोफी नामक एक होता है फंगस, वो काज करता है। ये आपके फंगल डिजीज़ हैं दोनों सिल्क वार्म के। और ये जो है आपके जनरली जो विंटर सीजन वाली होती है उसमें ये दिखाई पड़ते हैं। जब आपकी जाड़ा आता है उस टाइम पे ये दिखाई पड़ते हैं। और ये जो है काफ़ी हाई मात्रा में सिल्क कोकून में और एक प्रोडक्शन में लॉसेस काज करते हैं सिल्क वार्म में। ये देखिए, ये आपका जो है वाइट मस्कार्डिन डिजीज़ है यहाँ पर, और ये आपका ग्रीन मस्कार्डिन डिजीज़ है, देख सकते हैं आप। और ये देखिए जो इसके सिल्क वार्म है इसमें देखिए इन्फेक्शन हुआ है मस्कार्डिन डिजीज़ का, तो ये हमने इसका पिक ऐड कर रखा है, इससे आप इसको समझ सकते हो आसानी से। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, installation of light traps is which method of control. Light trap की स्थापना नियंत्रण की कौन सी विधि है? इसमें आपके ऑप्शन है physical control, chemical control, cultural control और बायोलॉजिकल कंट्रोल। इसका जो उत्तर है आपका वो आपका हो जाएगा फिजिकल कंट्रोल। जो आपका लाइट ट्रैप्स होता है ये आपका जो है फिजिकल कंट्रोल का एक मेथड है। ये देखिए लाइट ट्रैप लगा हुआ है, देखिए सोलर पैनल लगा हुआ है, इससे जो है ये चार्ज होगी और ये देखिए तार के द्वारा इसको ज्वाइन किया गया है। ये आपका लाइट ट्रैप है। दोस्तों ये क्या होता है बेसिकली, जो आपके इंसेक्ट पेस्ट लाइट की तरफ अट्रैक्ट होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए इसको यूज करते हैं। इसमें क्या करते हैं, रात के टाइम पे ये आपका एक जो बना हुआ है इसमें आपका एक कोई केमिकल भर देते हैं, ऐसा केमिकल जो इंसेक्ट को किल कर दे। ये एक बाल्टी टाइप का है, बाल्टी है या आपका कोई बॉक्स मान लीजिए आप, इसमें इन्होंने केमिकल फिल कर, कर रखा है।
और इसमें जो है आपकी लाइट लगी हुई है, तो जो पेस्ट होते हैं वो जो है लाइट की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। फिर क्या होता है आपका जो है वो पेस्ट जब आते हैं लाइट के पास में तो आपका जो है इसमें गिर जाते हैं, इस बाल्टी में गिर जाते हैं और इसमें जो केमिकल होता है उसमें जो है गिर करके उसी में डूब जाते हैं और उसी में मर जाते हैं। तो लाइट ट्रैप जो है आपका एक फिजिकल कंट्रोल मेथड है इंसेक्ट पेस्ट मैनेजमेंट का आईपीएम के अंतर्गत। नेक्स्ट आपका आता है the element of economic entomology is written by. Most important book है क्योंकि आपके सिलेबस में टॉपिक भी है इकोनॉमिक entomology, ये आपके सिलेबस का टॉपिक भी है, तो हो सकता है आपके एग्जाम में ये बुक पूछ ले। Element of economic entomology book किसने लिखी है ये पूछा गया है इसमें। आपके ऑप्शन है T V Prasad, Dhaliwal, Pedigo and Rice, Vasanta Raj Dravid. ये आपके ऑप्शन है चार। इसका उत्तर क्या होगा? वसंता राज डेविड। जो आपकी एलिमेंट ऑफ इकोनॉमिक entomology है इस बुक के कौन लेखक हैं? वसंता राज डेविड जी हैं। ये देखिए बुक की हमने पिक ऐड कर रखी है, elements of economic entomology by Vasanta Raj David और वी वी रामामूर्ति, ये दोनों इसके राइटर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Silk gland of silkworm are modified of. Silkworm की सिल्क ग्रंथियां संशोधित होती हैं labial glands, hypopharyngeal glands, herald glands, accessory glands, accessory glands sorry. तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा लैबियल ग्लैंड्स। इनकी जो है मॉडिफिकेशन होता है तब आपकी जो है सिल्क ग्लैंड्स बनती हैं सिल्क वॉर्म में। दोस्तों नेक्स्ट आपका है, अगर आप FCI AG-2 manager post के लिए अप्लाई किए हुए हो और आप इस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, इस एग्जाम को क्रैक करना चाहते हो, तो agriculture GK प्लेटफॉर्म से आप कंप्लीट कोर्स बाई कर सकते हो एफसीआई मैनेजर पोस्ट के लिए। हमारे प्लेटफॉर्म पे आपको फेज वन फेज टू का कंप्लीट सिलेबस के अकॉर्डिंग ई बुक्स दी जाएंगी कोर्स में, यूट्यूब क्लासेस क्लास नोट्स आपको दिए जाएंगे टेक्निकल पेपर के लिए, प्रीवियस ईयर पेपर आपको दिया जाएगा, आपको फेज वन फेज टू के मॉक टेस्ट दिए जाएंगे, क्वेश्चन बैंक आपको प्रोवाइड की जाएगी और आपको फ्री इंटरव्यू गाइडेंस भी दिया जाएगा। इस कंप्लीट कोर्स को बाय करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप इस कंप्लीट कोर्स को एनरोल कर सकते हैं। और इस कोर्स में हम जब हम जो आपको पढ़ाएंगे, अगर आप उतना पढ़ लेते हो तो उसके बाहर से पढ़ने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये हमारा कंप्लीट और श्योर सिलेक्शन बैच है, तो आप इस कोर्स को एनरोल करिए और अच्छे से पढ़ाई करिए और अपने सिलेक्शन को इंश्योर करिए।
तो दोस्तों ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो और आप agriculture GK ऐप को इंस्टॉल करिए, क्योंकि हमारे ऐप पे आपको बहुत सारा फ्री नोट्स मिल जाएगा जिसको आप पढ़ सकते हो और आपको अफोर्डेबल प्राइस पे इंडिया में होने वाले किसी भी एग्रीकल्चर एलाइड कॉम्पिटिटिव एग्जाम के कोर्सेज मिल जाएंगे, आप उन कोर्सेज को बाई कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।